हाल ही में भारत सरकार को तेल का एक ऐसा खाजाना मिल गया है जिसके बाद भारत सरकार को कई सालों तक तेल का इंपोर्ट करने की जरुवत नहीं पड़ेगी इसकी वज़ा से भारत का हर महीने अर्वो खर्वो डॉलर बचेगा और जिसका उपयोग भारत की अर्थविवस्था को आगे बढ़ाने में किया जाएगा आपको पता है कि दुनिया में आज अगर सोने के भाव कुछ बिक रहा है तो वो है कुरूड ओयल कुरूड ओयल जिसके पास है वो प्राकृतिक रूप से है इसमें किसी देश के टेकनलोजी किसी देश का दिमाख या किसी देश की अर्थविवस्था का कोई रोल नहीं है प्रकृतिक ने जिसे कुरूड ओयल का भंडार दे दिया वो देश गरीब होते हुए भी वो देश पीछे होते हुए भी और वो देश बिना टेकनलोजी के भी आगे बढ़ गया लेकिन भारत को भगवान ने एक ऐसी टेकनलोजी दे दी है जो उन कुरूड ओयल देशों के पास नहीं है दरसल आप लोगों को पता होगा कि कुरूड ओयल इंपोर्ट करने के मामले में भारत कभी दूसरे नमबर पर कभी तीसरे और कभी चौथे नमबर पर आता रहता है मतलब की बिस्व में अगर देखा जाए तो तेल के इंपोर्ट में भारत अपना बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करता है ऐसे में भारत के पैसे को बचाने के लिए भारत सरकान ने जो अहम फैसला लिया है और भारत सरकान ने जिसे टेकनलोजी का उपयोग किया है उससे आने वाले समय में न सिब भारत का अर्बो खर्बो रुपए हर महीने बशने वाला है बलकि उससे भारत अपने पैसे को भारत के अन्य छेत्रों में विकास कारियों के लिए लगाएगा बता दें कि भारत ने वेनेजुएला को एक ऐसा ओफर दिया है जिसकी वज़र से वेनेजुएला इन ओफर को कभी ठुकरा ही नहीं सकता भारत सरकार के द्वारा दिये गए इस ओफर को लेकर के वेनेजुएला काफी उत्साहित है तो आईए डिसकस करते हैं और समझते हैं कि भारत सरकार ने बेनेजुला को क्या आफर दिया है जिससे बेनेजुला उससाहित है और यह भी जानेंगे कि तमाम तेल कमपनियां मतलब कि जो देश तेल की भंडार को रखते हैं उन देशों में ऐसी कौन से टेकनलोजी नहीं है जो भारत जैसे कुछ गिने चुने देशों के पास ही मौजूद हैं तो इन सभी चीज़ों के बारे में डिसकस करेंगे बिस्तार से लेकिन अगर अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज डू सब्सक्राइब टू आवर चैनल फॉर लेटे भारत को इतनी बड़ी चीज कैसे मिल लही है तो आईये समझते हैं विस्तार से दरसल जिन देशों के पास तेल है उनको यह पता तो है कि हमारे यहां तेल हो सकता है लेकिन उस तेल की खोज करना और उस तेल को खोद करके गड़े से मतलब कि जमीन के अंदर कई किलोमीटर स पर Phocuse नहीं किए जब इनके यहां तेल मिला वो भी दूसरे देशों ने खोज कर बताया था अमेरिक्या जैसे देशों ने भारत रसी रसे देशों ने Gulf Country को बताया कि आपके यहां पर तेल है अब Gulf Country को यह तो पता चल गया, कि हमारे यहां तेल है लेकिन run सेल को निकाला क प्राप्त है वो इन गल्फ देशों या वेनेजुएला को नहीं है चलिए लंबे समय के बाद कुछ गल्फ कंट्री ने अपने यहां पर तेल की खुदाई के टेकनलोजी तो बना ली लेकिन अभी भी तेल की खोज करना और उन कुरूड आयल को रिफाइन करने की जो टेकनलो प्रावजी बनती है लेकिन अब बता दें आपको कि भारत के पास पूरे गल्फ कंट्री के टेल को रिफाइन करने का एक बहुत ही अच्छा स्रोत है दरसल जितने भी गल्फ कंट्री हैं वह अपना तेल सिर्फ भारत से रिफाइन कराते हैं जब हम समुंद के अंदर से या केमिकल के माध्यम से केरेसीन ओयल को अलग करना पड़ता है ग्लेसरीन ओयल को अलग करना पड़ता है तो मतलब यह कुरूड ओयल जो होता है वह बहुत सारे तेलों का मिकसर होता है जैसे आप पानी में दूध मिला दीजिए पानी में तेल मिला दीजिए और पानी में भारत के पास वैसे बड़े बड़े रिफाइन कर डिफ और रिफाइन कंपनियां हैं जो विश्व के अलग अलग देशों को सहायथा परदान करते हैं अब देखिए अब यहां पर समीकरण सुरू होता है भारत की गल्फ देशों के पास सबसे नजदीक में बसा हुआ देश और भारत के पास और रिफाइन करने की टेकनलोजी है अब भारत को अगर गल्फ देश अपने और रिफाइनरी को यूज करने नहीं देंगे मतलब कि अगर गल्फ देश भारत की सहायता नहीं लेंगे तो अपने तेल को रिफाइन नहीं कर पाएंगे ऐसे में होता क्या है क सब्सक्राइब, अब गल्प डैस चाहे तो चाईना से सर्विस ले सकते हैं लेकिन चाईना बहुत दूर है और चाईना की सर्विस पर सब किसी को भरुशा नहीं होता और गल्प डैस चाहे तो योगह भी करा सकते और नहीं इसके प्रोड़क्ट पर किसी को कम भरोसा है इसलिए भारत गल्फ देशों को रिफाईनरी प्रवाइड कराता है अब यही रिफाईनरी वह बेनेजुएला को प्रवाइड कराएगा बैनेजुएला हाला कि बहुत दूर है देखा जाये तो बेनेजुएला अमेरिकिया के सबसे नज्दीख है वेनेजुएला चाहे तो अमेरिकिया से अपना सारा काम करवा सकता है लेकिन वेनेजुएला और और अंरक या कि वी आपधा नहीं ते लिए व में वेनेजुलय में तक्था प्लैट में अमेरिक्या का बड़ा रोल बताया गया और वेनेजुएला की जब्वारत कीर्तित्य तरफ़ तंग हो गई तो अमेरिक्या ने उसकी कोई सहायता नहीं की थी इसलिए वेननल कभी सारी जितनी मदद करेगा और जितने दिनों तक मद़िकर एक हम भारत को कच्छा तेल we free में ने भी कहा है कि हमारे यहां पर हो सकते हैं अगर उसको भारत खुझने में मदड करेगा तो भारत उसका 50% तेल फ़्री मिले सकता है मतलब कि भारत को सिर्फ उनके यहां तेल की खोज करनी है और यह बताना है कहां तेल पिर पर फिर रिफायं करना है और उन्हें देना है फिर उसका 50% मिल जएगा मतलब भारत को 75% तेल फ्री में मिल गया और भारत जब तक उनकीключ यह सेवा कर रहा था लेकिन उसे नहीं मिला